Hello dear friends, welcome to NET classes CS and paper one. Dear friends, मैंने आप लोगों को करा दिया है complete artificial intelligence concept with previous year question और अब हम कर रहे हैं कंप्यूटर नेटवर्क, जिसमें फ़र्स्ट चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है और मैं ला रही हूँ एक एक करके क्वेश्चन। दो क्वेश्चन मैंने पहले आप लोगों को अपलोड कर दिया है, आप क्वेश्चन चेक कर सकते हैं। और दो नहीं बल्कि तीन, क्योंकि एक वीडियो में सेम टाइप के दो क्वेश्चन हैं जो 2018 और नवंबर 2020 में आ चुके हैं, उसको मैंने करवा दिया है। और अब ये है अगला क्वेश्चन यूजीसी नेट नवंबर 2017 का, ठीक है। इसमें क्वेश्चन क्या है? Suppose we want to download text documents at the rate of 100 pages per seconds. Assume that a page consists of an average of 24 lines with 80 characters in each line. What is it? What is the required bit rate of the channel? अब बीट रेट हम कैसे निकालेंगे? तो बिट, एक बिट, एक बिट यानी कि हम अभी सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया है, download the text document at the rate of hundred pages per second. Hundred pages per second यानी कि पहले हम 100 पेज ले लिए। और assume that a page consist of average of 24 lines, यानी कि एवरेज, एवरेज को हम हमेशा क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो 100 इंटू ट्वेंटी फोर लाइन्स यानी average of 100 page 24 lines है, तो 100 पेज है, तो 100 इंटू ट्वेंटी फोर हमने कर दिया। उसके बाद क्या है, with 80 characters in each line, और 24 लाइन है जिसमें कि 80 कैरेक्टर है हर लाइन में, हर लाइन में 80 कैरेक्टर है, तो हम उसको 80 भी मल्टीप्लाई कर दिए। और यहाँ बीट्स में पूछा है, ठीक है, what is the required bit rate of the channel. तो अगर बीट रेट नहीं पूछा रहता तो हम बस इसी को मल्टीप्लाई करते और ये से कर देते, हम इसको सॉल्व कर देते। लेकिन यहाँ बीट रेट पूछ रहा है तो पर सेकंड, पर सेकंड यहाँ बीट कितना जाता है, तो यानी कि हम 8 बीट से भी उसको मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक कैरेक्टर के लिए 8 बीट का यूज़ होता है कोई भी एक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए। ये आप लोग आगे भी पढ़ेंगे और पहले भी आप लोग जानते होंगे, ठीक है। कोई भी एक कैरेक्टर हम अगर कंप्यूटर की भाषा में उसको डिनोट करते हैं तो उसमें 8 बिट का यूज़ होता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए। तो हमने क्या किया, 100 page into twenty four line into eighty characters into eight bits, इतना हमने कर दिया, यानी कि ये बीट्स पर सेकंड हमने निकाला, ठीक है। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हंड्रेड इंटू ये एट्टी तो eight thousand into eight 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 या और आप इसको सबको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये सिक्सटी फोर थाउज़ेंड हो जाएगा, फिर ट्वेंटी फोर लाइन से उसको मल्टीप्लाई कीजिए तो इतना बीट्स पर सेकेंड आ जाता है। इतना बीट्स पर सेकेंड आया, अब हम इसको एम बी पी एस करना चाहते हैं तो हम यहाँ यहाँ सिक्स डिजिट पहले इसका एक पॉइंट ले आएँगे, ठीक है, मेगा बिट्स पर सेकेंड। तो यहाँ सिक्स डिजिट हम इधर से यहाँ लेफ़्ट जाते हैं तो ये one point five three five triple zero M B P S हो जाता है। तो पॉइंट के बाद तीन जीरो का कोई मतलब नहीं है, इसीलिए one point five three five M B P S को आंसर होगा। और ये क्वेश्चन है one point five three one point five three, यहाँ फाइव होना चाहिए एम बी पी एस, ठीक है, ये है इसका आंसर। यहाँ सिक्स है किसी रीजन से, फाइव थ्री फाइव होगा, ठीक है। ये इसको मैं करेक्ट नहीं कर रही हूँ, मैं भी कोई रीज़न हो यहाँ क्यों ऐसा लिखा है, one point five three five approx यही हुआ है ना, अगर बाकी सब तो बिल्कुल डिफर कर रहा है ना, तो हम यही इसी के साथ जाएँगे ऑप्शन के साथ, ठीक है। मे बी मैं गलती से यहाँ सिक्स लिख दी हूँ, लेकिन मैं इसको चेक करके नेक्स्ट वीडियो में आपको कंफर्म कर दूँगी। तो ये क्या है हमारा solution, beats per second B P S, और उसको हमने कर दिया एम बी पी एस में, क्योंकि एम बी पी एस में ही यहाँ पे K B P S M B P S में था आंसर, तो इसीलिए हमने इसको कर दिया। अगर के बी पी एस भी करते तो हम वन फाइव थ्री फाइव आ जाता है आंसर, तीन जीरो के बाद हम लगाते उधर पॉइंट, तो वन फाइव थ्री फाइव कहीं नहीं था आंसर के बी पी एस वाला, तो के बी पी एस वाला पहले ही कैंसिल हो जाएगा, फिर बचा दो एम बी पी एस वाला, तो वन फाइव थ्री फाइव सीधे दिख रहा है वन फाइव थ्री फाइव, ठीक है ना। तो ये मैंने शायद मिस्टेक से लिख दिया है सिक्स, पर मैं इसको करेक्ट कर दूंगी। तो ये वन फाइव थ्री फाइव इसका आंसर होगा एम बी पी एस में। तो बने रहिए NET classes C S and paper one के साथ। ये नवंबर टू थाउजेंड सेवेंटी का मैंने आपको सेवनटीन का मैंने सॉल्व कराया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको अगला क्वेश्चन सॉल्व कराती हूँ। Thank you. पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you, thank you very much.